नमस्कार दोस्तों, आज की इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस नए वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपका account India post payment bank में है और किसी कारणवश अगर आपका जो है passbook India post payment bank का गुम हो गया है और ऐसे में आपको पता नहीं है account number और customer id जो मेन चीज़ होते हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रॉपर दो तरीके बताने वाले हैं जिसकी मदद से आप जो है घर बैठे account number और customer id का पता लगा सकते हैं और आप उसे यूज भी कर सकते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के एप्लीकेशन में जाके। तो यहाँ पे इसके साथ साथ ये भी मैं आपको बताऊंगा कि आपका कौन सा mobile नंबर रजिस्टर है और कौन सा ईमेल आईडी जो है आपके अकाउंट में रजिस्टर था, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो है मैं आपको पहला तरीका बताने वाला हूँ जो कि यहाँ पे ऑनलाइन है, और दूसरा तरीका मैं आपको बताऊंगा जो कि ऑफलाइन है। तो सबसे पहले मैं आपको ऑनलाइन बता देता हूँ। तो एक चीज़ का आप ध्यान रखे होंगे कि जब आपने अकाउंट ओपन करवाया था उस समय आप जो है ईमेल आईडी ज़रूर दिए होंगे। वही ईमेल आईडी को आप अपने mobile में लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आप जो है ईमेल आईडी को ओपन कर लेंगे। तो वही ईमेल जो है आपको अपने फ़ोन में चाहे कंप्यूटर में लॉगिन कर लेना है और लॉगिन करने के बाद आपको जो है ईमेल का जो है ऐप्स ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जो है एक ऊपर में जो है सर्च बार का एक ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पे आप सर्च करेंगे IPPB। ये सर्च करने के बाद यहाँ पे देखिए ये आ जाएगा। उसके बाद आप सर्च कर देंगे। सर्च करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका अगर ईमेल आईडी अगर आप दिए होंगे तो आपको महीने महीने जो है स्टेटमेंट भेजता है ईमेल आईडी पे, जो कि एक तरह से पासबुक भी होता है। आप स्टेटमेंट यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरे ग्यारह नवंबर को इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने जो है भेजा है, तो इसी को ईमेल को जो है हम ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे आप जो भी ईमेल दी है उसी को आप लॉगिन करेंगे, ओपन करेंगे। वहाँ पे सिर्फ आपको लिखना है IPPB। जैसे ही लिखेंगे कोई ना कोई आपके सामने में ईमेल आ ही जाएंगे IPPB का, तो उसे आप ओपन कर लेंगे। तो ओपन करने के बाद चलिए हमको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या पड़ेगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पे देखिए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का एक लोगो है, उसके बाद नीचे में एक आपको फाइल डाउनलोड करने के लिए बोला जाएगा, तो यहाँ पे आप डाउनलोड कर लेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे उसके बाद इस फाइल पर आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद पीडीएफ में होगा, पीडीएफ में आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको कुछ पासवर्ड यहाँ पे मांगा जा रहा है, तो आपको कौन सा पासवर्ड यहाँ पे देना है तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ फिर से।
तो दोस्तों फिर से हम उसी ईमेल पे आ जाएंगे जो कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने भेजा है एक स्टेटमेंट के तौर पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको कौन सा पासवर्ड देना है।
जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, आपका नाम है श्याम गुप्ता और आपका जन्म तिथि है दस जीरो आठ उन्नीस सौ नवासी। तो इसका पासवर्ड कैसे आपको देना है, पीडीएफ जो फाइल अभी आप ओपन किए थे तो आपको यहाँ पे लिखना है आपके जो नाम का जो है चार लेटर, जैसे कि ये एस एच वाई ए हो गया, ये आपको लिख लेना है किसी जगह। उसके बाद यहाँ पे आपका जन्म तिथि जो हो गया दस जीरो आठ, उसके बाद उन्नीस सौ नवासी जो है वो आपको उन्नीस सौ नहीं देना है, सिर्फ नवासी देना है, जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं। तो ये पासवर्ड बन गया एस एच वाई ए, उसके बाद दस जीरो आठ आठ नौ, यानी कि नवासी आपको देना है। इस तरीके से आप पासवर्ड बना सकते हैं। फिर से मैं आपको बता देता हूं, जैसे कि आपका नाम है एस आर गुप्ता, तो यहाँ पे सिर्फ आप एस आर जी यू देंगे, ठीक है। उसके बाद आपका जन्म तिथि है दस जीरो आठ उन्नीस सौ नवासी, उसके बाद आप यहाँ पे देंगे दस जीरो आठ, उसके बाद उन्नीस सौ नवासी के जगह पे आप सिर्फ नवासी ही देंगे, उन्नीस सौ नहीं देंगे, ठीक है। इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। और आप जो है अपने नाम का जो लेटर देंगे वो कैपिटल में होना चाहिए, ठीक है। चार
पासवर्ड देने के बाद हम इसे ओपन बटन पे क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो है जो भी डिटेल आपको चाहिए वो यहाँ पे आपको सारा डिटेल यहाँ पे मिल जाएगा। तो जैसा कि मैं आपको बोला था account number आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं, हम आपको जूम करके भी दिखा रहे हैं। उसके बाद जैसा कि हम आपको बोले थे customer id भी आपको मिल जाएगा, जो कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में अगर आपको मोबाइल बैंकिंग यूज करना है तो आपको account number और customer id बेहद ही ज़रूरी है। तो जैसा कि मैं आपको बोला था कि आपका कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और कौन सा ईमेल आईडी आपका रजिस्टर है वो भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद आईएफएससी कोड भी आपको मिल जाएंगे, उसके बाद एम आई सी आर कोड भी मिल जाएंगे। तो यानी कि आपका सारा डिटेल यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये रहा फर्स्ट तरीका। तो अगर आप नहीं जानते हैं कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के मोबाइल बैंकिंग के एप्लीकेशन में ईमेल आईडी को कैसे लिंक किया जाता है और महीने महीने कैसे आप पासबुक मंगा सकते हैं, स्टेटमेंट मंगा सकते हैं, इसके लिए मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, आप जाके देख सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप जो है ऑफलाइन कैसे आप आईएफएससी कोड हो गया, उसके बाद account number हो गया, उसके बाद customer id हो गया, कैसे आपको मिलेगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको स्क्रीन पे एक नंबर दिखा रहा हूँ जो कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का कस्टमर केयर का नंबर है। तो इस नंबर पे आप जो है कॉल लगाएंगे तो कुछ आपसे जो है पर्सनल डिटेल पूछे जाएंगे जो कि आप अकाउंट ओपनिंग करवाते समय दिए थे, और आपका जो है वेरीफाइड डिटेल अगर हो जाता है तो आपको यहाँ पे account number और प्लस customer id भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे नंबर है one five five two nine nine, उसके बाद दूसरा नंबर है वन एट डबल जीरो, उसके बाद वन एट जीरो, उसके बाद सेवन नाइन एट जीरो, ये दूसरा नंबर है, यानी कि दो नंबर है। आप किसी भी नंबर पे ट्राई कर सकते हैं, आपको ज़रूर मिल जाएगा account number और customer id. तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर सकते हैं। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। और भी अगर आपके मन में सवाल या सुझाव है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक को लेके और इस वीडियो के रिकॉर्डिंग के लेके, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो फिर मिलेंगे किसी एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।